हेई गाईज आपका स्वागत है मैन ओफ लायर के चैनल में मैं हूर रुशी केश और आज से हम लोग एक नई सीरीज को स्टार्ट करने जा रहे है जिसका नाम होगा पॉप न्यूज जिसमें हम लोग मार्वल, डीसी, बॉलिवुड और साथ ही साथ हॉलिवुड की भी तो पहले बात करते हैं मार्वल की तो शीहल का दूसर एविसोड भी इस वीक रिलीज हो चुका है बट एक स्ट्रेंज देखने को मिलिए इन दोन एविसोड में कीवी वर्स डॉट एंट टोमेटो पे जाकर इस सीरीज को वन स्टार के रेटिंग दे रहे हैं ऐसा इसलिए क डॉट को लिख रहा है कि सीरीज में क्रिईटर्स बहुत जादा फैमिनिजम दिखा रहे हैं मेल केरेक्ठर्स को इवल और डॉमिनेटिंग दिखाया जा रहा है वहाँ पहे फीमेल्स केरेक्टर्स को लाचा और हेल्फिलेस दिखाया जा रहे हैं जो एक तरह से मान है तो गलत नहीं है, क्योंकि हर creator की choice होती है अपने art को show करने की, यही basis हो सकता है Shehal के character development का, आपको क्या लगता है मुझे comments में ज़रूर बता है, शीहल की viewership के बाद करें, तो US में इसके premiere दिन पे इसको 1.5 million लोगों ने दे गाए, जो की लोकी सीरी से तो बहुत ही जादा कम है, शीहल के इस सीरी से और एक update है, कि शीहल के total 9 episodes में से पहले 5 episodes में तो confirm एक post credit scene हो गाई, और टाइडेनिया जो हमें पहले episode में दीखे थी, वो अभी डायरेक्ट 5 episode में दीखेगी, शीहल के बाद करें, तो वो आरी MCU के पहली सूपर हीरो फैमली, Fantastic Four की मूवी के directors है, पहले तो ऐसे कहा जा रहा था कि इस मूवी को जॉन वॉर्च डायरेक्ट करेंगे, जिनोंने MCU में स्पाडर में की ट्रायलोजी को डायरेक्ट किया है, उसके बाद खबर यह आ रही थी कि Multiverse of Madness में Mr. Fantastic का रोल प्ले करने वाले जॉन स्क्रिसन की इस मूवी को डायरेक्ट करेंगे, बड़ यह भी एक रूमर थी, अभी रूमर यह निकल के आ रही है कि WandaVision के director Matt Sheckman इस मूवी को डायरेक्ट करेंगे, WandaVision में उनकी storytelling और creativity से में सच में इंप्रेस हो गया था, आपको क्या लगता है कि यह decision सही हो गया या नही है, आगे बात करते है Thor 11 Thunder के बारे में, तो Thor 11 Thunder 8 September से Disney Plus पे एवेलेबल हो जाएगी और उसके लिए उसका एक नया पोश्टर भी रिलीस कर दिया गया है, Thor 11 Thunder में दिखे गए, Shadow Creatures तो आपको याद हो गई, तो अब इन्यूस निगल के आ रही है, कि ओ Shadow Creatures इंस्पायर रहे एक बच्चे की बनाएगी ड्रॉइंग से, टाई का वर्थी टी, ज़र आप तो सिरियसली ले ले थे मूवी को, Thor 11 Thunder से, Deleted Scenes का एक आर्टिकल, ती डारेक्ट वालोंने आउट कर दिया है, अगर आपको पढ़ना है, तो स्क्रीन पर है, आप पॉस करके पढ़ सकते हो, Thor 11 Thunder से, Grand Master का, जो रोल कट कर दिया गया था, उसका एक Deleted Concept Art बहार आए, जिसका आप अब अब स्क्रीन पर देख सकते हो, नेक्स्ट अपडेट आ रही है, Moon Knight के Season 2 से, Moon Knight के Season 2 अभी तक ओफिशेली तो कंफर्म नहीं किया है, बढ़ डायरेक्टर और एक्टर इस बात को कंफर्म कर रहे हैं कि Moon Knight का Season 2 आएगा, और वही सही, जेक लोकली के सूट का एक Concept Art लीग हो चुका है, जो आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो, दिखने में तो ये बहुत ज़्यादा कूल लग रहा है, आगे बात करते हैं डिजनी के D23 Expo की, तो ये इवेंट 9 September और 10 September को होने वाला है, और इसको लेके कुछ रूमर्स आ रहे हैं कि इस इवेंट में Fantastic Four की कास्ट और डायरेक्टर पता चल जाएगा, Thunderbolt के मेंबर्स के वारे में पता चलेगा, Wonder Man के सीरीज का अनाउसमेंट होगा, Deadpool 3 का अनाउसमेंट होगा, और साथ ही साथ Armor Wars और Werewolf by Night के Halloween special के अपडेट मिलेगे, D23 Expo को मैं अपने चैनल में cover करूगा, अगर वो मिस नहीं करना चाहते हैं तो चैनल को सस्क्राइब करो, नेक्श बात कर लेते हैं Sony के Spider-Verse, तो Madam Web की स्टोरी लीक हो चुकी है, ये स्टोरी Early 2000 में सेट होगी, और इसमें हमें Peter की मा, Young Uncle Ben, Madam Web और अलग-अलग उनिवर्स से Spider-Woman देखने को मिलेगी, बात करें Animated Spider-Verse की, तो इसके सेगेंड मुवी से Spider-Punk के केरेक्टर का लोग लेक हो चुका है, जो आप अब इस स्क्रीन पर देख सकते हो, बात करते कुछ Unuse Concept Art की, तो आप अब इस स्क्रीन पर Carnage का Concept Art देख सकते हैं, जो Unuse था और वो देखने में बहुत ही जादा फूल लग रहा है, इसको मुवी में इंक्लूट करते हैं, तो मुवी के स्टेर्ड जरा से बढ़ जाते हैं, साथ ही साथ Multiverse of Madness से वंडा का Concept Art और Nightmare का Concept Art भी आप अब इस स्क्रीन पर देख सकते हो, डीटेल में देखना हैं तो पॉस करके देख लेना, चलिए आगे बात करते हैं कुछ DC के अपडेट्स की, तो DC का Peace Maker इंडिया में रिलीज हो चुका है Amazon Prime पर इसको बहुत ही अच्छा रिस्पॉंस मिल रहा है, पर DC के Executives अलग लेवल का नशा कर रहे हैं क्योंकि December में आने वाली Shazam 2 अब March 2023 में आएगी और Aquaman Christmas 2023 में, पर एक अच्छी कवर भी है, 2018 से DC के Executives है Walter Hamada कुछी समय में DC से रिजाइन करने वाल है, तो I hope कि उनके जगे एक अच्छा बंदा है, जो DC को Marvel की तरह properly rise up करें, क्योंकि DC में बहुत ज़्यादा potential है, Black Adam की बात करें, तो Black Adam के characters का एक proper look, ठेटर के बाहर लगए पोस्टर से हमें देखने को मिल रहा है, स्क्रीन पर में प्ले कर रहा हूँ, आप चाहिए तो pause करके डीटेल में देख लीजेगा, Aquaman 2 से कुछ concept act leak हो चुग है, जो आप अब इस स्क्रीन पर देख सकते हो, उन्हें देखने के बाद तो ऐसा लग रहा है, कि Aquaman 2 एक heavy battle focus movie होगी, और उसमें VFX का भी अच्छा कासा यूज होगा, तो चलिए आगे बाद कर लेते कुछ Bollywood updates की, तो पठान मुवी से John Ibrahim का character poster रिलीज हो चुका है, जो आप अब इस स्क्रीन पर देख सकते हो, इसे अब ते release हो इलाएगर मुवी, जिसका trailer देखने के बाद, सबके expectations बहुत ज़्यादा दें, बट ये मुवी critically fail रही और लोगों को भी बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आई, अगले update आज ये director विवेक अगनियोत्रिफे, उन्होंने अगनी एक photo कार्थिक आर्यन के साथ post की, और जिस प्रकार की captions उन्होंने यूज किये, उससे तो लग रहा है कि उन दोनों की साथ में कोई फिल्म आने वाली है, चेली बात करते हैं ब्रहमास्तर मुवी के बारे में, तो ब्रहमास्तर मुवी का एक special premiere रखा गया था, सिर्फ directors और actors के लिए, ऐसे से राजय मुवी ने ये statement दिया है, कि ये movie एक fairytale नहीं होने वाली है, तो ऐसे लग रहा है कि ये movie कुछ-कुछ moments में बहुत hard और brutal चली जाएगी, आपको क्या लगता हैं, comments में बता हैं, इस week के लिए बस इतना ही, अगर आप Marvel, DC, या फिर Bollywood, या Hollywood की news में interest रखते हैं, तो subscribe केजिए हमारे channel Man of Lark को, और अगर आप She Hulk episode 1 और 2 में के hidden details को जानना चाहते हैं, तो मैं आपको हमारी She Hulk series ज़रूर recommend करूगा, तो भी check out कर लेना, में और इशिकीश मिलते हैं, next episode में, तब तक के लिए, stay safe, stay happy.